28 मई को नए संसद भवन का उद्घाटन होने वाला है। इस मौके को यादगार बनाने के लिए केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने एक बड़ा फैसला लिया है। वित्त मंत्रालय ने गुरुवार यानी कि 25 मई को ऐलान किया था कि नए संसद भवन के उद्घाटन को यादगार बनाने के लिए पचहत्तर रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया जाएगा। जानकारी के अनुसार सिक्के पर नए संसद भवन की तस्वीर और उसका नाम लिखा होगा। नए संसद भवन का उद्घाटन 28 मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया जाएगा। आइए जानते हैं कैसा दिखेगा पचहत्तर रुपए का नया सिक्का। जारी की गई अधिसूचना के अनुसार पचहत्तर रुपए का सिक्का गोल आकार में होगा। सिक्के का व्यास 40 मिलीमीटर और किनारों पर 200 सेरेशन होगा। पचहत्तर रुपए का ये स्मारक सिक्का चार धातुओं को मिलाकर बनाया जाएगा, जिसमें 50 फीसदी चांदी, 40 फीसदी तांबा, पाँच फीसदी निकल और पाँच फीसदी जिंक का इस्तेमाल किया जाएगा। नए संसद भवन की तस्वीर के नीचे 2023 भी लिखा होगा। सिक्के के सामने वाले हिस्से के बीच में अशोक स्तंभ का सिंह और सत्यमेव जयते लिखा होगा। सिक्के पर देवनागरी लिपि में भारत और अंग्रेजी में इंडिया लिखा होगा। पीछे के हिस्से में ऊपरी परिधि में देवनागरी लिपि में संसद भवन और निचली परिधि में अंग्रेजी में संसद भवन लिखा होगा। सिक्के का डिजाइन संविधान के पहली अनुसूची में दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार ही बनाया गया है। नए संसद भवन का उद्घाटन पीएम मोदी द्वारा किया जा रहा है, जिसे लेकर कार्यक्रम का बहिष्कार करने का फैसला लिया है। वैसे नए संसद भवन के उद्घाटन कार्यक्रम का विपक्षी दलों के बहिष्कार से इतर 25 राजनीतिक दलों ने इस समारोह में शामिल होने को लेकर सरकार के न्योता स्वीकार किया है। वहीं 21 विपक्षी दल इस कार्यक्रम का बहिष्कार कर रहे हैं। एनडीए के 18 सदस्य सियासी दलों के इतर सात गैर एनडीए दलों ने कार्यक्रम में शामिल होने का न्योता स्वीकार किया है। BSP, Shiromani Akali Dal, JDS, Lok Janshakti party, YSR Congress, BJD और टीडीपी ने इस कार्यक्रम पर अपनी सहमति जताई है।